Hello friends, welcome back to my channel Ranjana cooking and blog में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ थेपला की रेसिपी जो कि मेथी से बनने वाली है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करती है। उसके लिए मैंने मेथी को कट कर लिया है, बहुत ही अच्छे से इसको पाँच छः पानी से वॉश कर लिया है। और ये लहसुन है, मिर्ची है जिसको मैंने पेस्ट बना लिया है। और मेथी को मैंने बहुत ही अच्छे से बारीक कट किया है, गेहूँ का आटा लिया है, उसमें मैंने मेथी को डाल दिया है। और ये ऑयल है जो कि चार से पाँच चम्मच होगा, उसको मैं डाल दूँगी आटे में। और ये जो मैंने लहसुन और हरी मिर्च को क्रश किया था वो मैं इसमें डाल दूँगी। तीन तीन चम्मच है, उसको भी डाल दिया है। अजवाइन डाल दिया है, अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और सर्दियों का मौसम है तो अजवाइन तो वैसे भी थोड़ी बहुत मतलब खानी ही चाहिए, अच्छा रहता है हेल्थ के लिए। मिर्ची डाल दिया है, मिर्ची मैंने हरी मिर्च भी डाली है, नमक टेस्ट के हिसाब से डाल दिया है। और इन सारी चीज़ों को मैं मिक्स कर लूँगी। सबको एक साथ मिक्स कर लेना है। और मिक्स करके ना अगर इसमें आप बाजरे का आटा भी डालोगे ना तो उससे ये और भी ज़्यादा अच्छा बनता है। और ये दही है जिससे मैं आटा को, आटा का, आटे का डो बनाऊँगी, सॉरी। और इन सबको पहले मैं मिक्स कर लेती हूँ ताकि सब कुछ एक साथ मिक्स हो जाए। और ये आटा मैंने बना के रख दिया है, डो बना के रख दिया है। इसको मैं ढक दूँगी, ढक के थोड़ी देर के लिए मैं रख दूँगी। और इसका छोटा छोटा जिस हिसाब से आपको बनाना है, बड़ा बनाना है, छोटा बनाना है, जैसे भी आपको पसंद हो उस हिसाब से आप बना लो। तवे पे मैंने ऑयल ग्रीस कर लिया है और ये एक एक करके थेपला मैं डालती जाऊँगी। और ये बहुत ही मुलायम बनता है। इसको आप ना सफ़र में अगर लेके जाना चाहो ना तो वो भी आप लेके जा सकते हो। दो दिन तक ये आराम से आप इसको खा सकते हो, लेकिन लहसुन नहीं डालो तो ही ये चलेगा। लहसुन डालने के बाद तो ये ख़राब हो जाता है। तो बिना लहसुन का अगर आपको सफ़र के लिए चाहिए ना तो आप इसको बिना लहसुन का बनाओ तो बहुत ही अच्छा रहता है। और ये थेपले को मैं एक एक करके सेक लूँगी, बहुत ही अच्छा बनता है। आप इसको चाय के साथ खाओ, सॉस के साथ खाओ, जो भी जिस भी चीज़ के साथ खाओगे ना बहुत ही अच्छा लगेगा। तो मैं इसको चाय के साथ सर्व करूँगी, मुझे बहुत पसंद आता है, ये बहुत ही अच्छा लगता है। थेपला मेरा बन के तैयार हो गया है। तो कैसा लगा वीडियो मेरा कमेंट करके बताइएगा, लाइक करिएगा, नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को फुल वॉच करके देखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।